दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Oscar Wilde की एक कमाल की short story the devoted friend. इससे पहले मैं Oscar Wilde की कई स्टोरीज को डिस्कस कर चुका हूं। इस वीडियो में हम लोग फ्रेंडशिप के बारे में पढ़ेंगे। बड़ी कमाल की और बहुत ही वर्ल्ड फेमस शॉर्ट स्टोरी है दोस्तों। चलिए शुरू करते हैं।
इस कहानी को शुरू करने से पहले एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, ये एक फेयरी टेल है। फेयरी टेल का मतलब होता है ऐसी कहानी जिस पर विश्वास करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है क्योंकि बच्चों के हिसाब से लिखी हुई कहानी होती है। लेकिन इस कहानी की एंड में एक बहुत ही अच्छा मैसेज है जो आप सबको पसंद आएगा। तो शुरू करते हैं। एक बार की बात है, तीन दोस्त थे, एक वाटर रैट था, एक डक थी और एक बर्ड होता है लिनेट। वो तीनों आपस में बात करने लगते हैं। लग रही है ना बच्चों वाली स्टोरी? तीन दोस्त थे, एक रैट यानी चूहा, एक डक यानी बतख और एक लिनेट, एक बर्ड। तो ये चूहा अपने बिल से बाहर आता है और डक को देखता है। तो ये डक क्या करती है उस टाइम पर, बतख क्या करती है, अपने बच्चों को पानी में सिर के बल उल्टा खड़ा रहना सिखाती है। ठीक है, अब लेसन दे रही है अपने बच्चों को, तभी वहां पर लिनेट आ जाती है। डक और रैट आपस में बातें कर रहे होते हैं, तभी वहां पर बर्ड आ जाती है लिनेट। इन दोनों की बातचीत क्या हो रही होती है, Devoted Friendship पर, यानी एक अच्छा दोस्त क्या होता है, मतलब अच्छी दोस्ती किसे कह सकते हैं। तो ये रैट पता है क्या बोलता है, ये क्या बेतुका सवाल है, अच्छी दोस्ती उसी को कह सकते हैं जिसमें सामने वाला दोस्त अगर मुझसे अच्छा है तो मैं उससे अच्छा हूं। लेकिन वो लिनेट यानी वो बर्ड जो उनको सुन रहा था, वो आकर पूछता है रैट से, तो तुम्हारे कहने का मतलब ये है कि तुम्हारा दोस्त अगर तुमसे अच्छा रहेगा, डिवोटेड रहेगा, तभी रिटर्न में तुम डिवोटेड रहोगे, ऐसा? वो बोलता है हाँ। ये तो कोई अच्छी दोस्ती की निशानी नहीं हुई। मैं तुम्हें एक कहानी सुनाती हूँ जिससे तुम्हें ये सवाल अच्छे से समझ में आएगा, उसके बाद तुम तय करना ये सारी चीज़ें। तो वो जो बर्ड था लिनेट, वो इन दोनों को कहानी सुनाने लगता है। लिनेट कहानी सुनाने लगता है दो दोस्तों की, कि एक बार की बात है, दो दोस्त होते हैं, हंस जो कि एक गरीब किसान होता है, मतलब इतना भी कोई पैसा नहीं होता खास उसके पास में, अपना एक कॉटेज होता है, एक ब्यूटीफुल सा गार्डन होता है, लेकिन अपने गार्डन की केयर बहुत करता है वो। भले ही गरीब था लेकिन गार्डन में जो सारी चीज़ों की रिक्वायरमेंट थी वो सारी पूरी करता था हंस। अपने गार्डन की ब्यूटी को मेंटेन करने के लिए दिन रात लगा रहता था अपने गार्डन के अंदर। और उसके फ्लावर्स चारों तरफ फेमस थे कि हंस ऐसे फ्लावर्स उगाता है जो कोई भी नहीं उगा सकता। लेकिन क्या होता है, उसका एक दोस्त होता है मिलर, जो इसकी गरीबी के बावजूद उसका एक अच्छा दोस्त होता है। अच्छा दोस्त मतलब बहुत ही क्लोज फ्रेंड होता है। अब अच्छा है या नहीं ये देखा जाएगा आगे। काफी लंबे टाइम से दोनों की दोस्ती होती है। मिलर अक्सर इसके गार्डन में आता जाता है, इसके कॉटेज में आता जाता है और एक बास्केट लेके आता है जब भी आता है।
दोस्ती के नाम पे इसके गार्डन से अच्छे अच्छे फ्लावर्स को तोड़ के ले जाता है। और मिलर का एक मतलब पैसे वाला है, फ्लावर्स खरीद नहीं सकता दोस्त से। उसका एक फिक्स डायलॉग होता है कि रियल फ्रेंड्स जो होते हैं ना, उनके बीच में सब कुछ कॉमन होता है, ये तेरा मेरा कुछ नहीं होता। तो इस बात पर तो इस बात पर हंस भी बोलता है, सही बोल रहे हो, दोस्ती में तो सब कुछ चलता है। हंस स्माइल करता है और हर बात पर एग्री कर देता है। लेकिन पड़ोसियों को, जो हंस के पड़ोसी होते हैं, उन सबको ये बात बड़ी खटकती है कि मिलर इतना पैसे वाला है, डेस्पाइट his wealth, इतना पैसे वाला होने के बावजूद भी वो हंस को कुछ भी रिटर्न में नहीं देता, कुछ भी। और हंस ने भी इस बात को कभी मेंशन नहीं किया कि मुझे कुछ दे। हंस को क्या लगता है, मिलर की अच्छी अच्छी बातें जो दोस्ती को लेकर वो करता है ना, वो सब बातें उसे अच्छी लगती हैं।
दोस्तों हम
सबको पता है गर्मियों के सीजन में फ्लावर्स अच्छे ग्रो करते हैं, स्प्रिंग के सीजन में अच्छे ग्रो करते हैं, लेकिन विंटर का सीजन फूल उगाने वालों के लिए अच्छा नहीं होता। सेम हंस के साथ में हुआ। इस बार जो सर्दियां आई थी ना, उसके फ्लावर्स की सेल्स बहुत कम हो गई, फ्लावर्स उगे ही नहीं, बहुत ही खराब। हंस रहता छोटी सी झोपड़ी में था और सारा गुजारा उसका किस चीज़ पर होता था? फ्लावर्स पर। गरीबी, बेरोजगारी और ऊपर से भूख, तीनों ने उसकी हालत खराब कर रखी थी। ठंड की वजह से मिलर ने भी उसके पास आना बंद कर दिया। अब ठंडी वजह थी या कुछ और वजह थी, एक बार भी मिलर इसके पास में आया नहीं हालचाल पूछने के लिए। जब गर्मियां चल रही थी तो खूब आता जाता था, बड़ी-बड़ी बातें करता था, लेकिन अब हंस के दिन खराब चल रहे हैं तो पूछने भी नहीं आया। मिलर को बस एक ही चीज़ आती है, बड़ी-बड़ी बातें करना, बहुत बड़े डायलॉग्स बोलना। वो बोलता है कि जब लोग दिक्कत में होते हैं ना, तो उनको बार-बार जाकर परेशान नहीं किया जाता, उनको अकेला छोड़ देना ही बेहतर है। इसलिए मैं हंस के पास में नहीं जाता। जैसे ही स्प्रिंग का सीजन आएगा, उसके हालात सुधरेंगे तो चला जाऊंगा। जब ये अपनी वाइफ और बेटे के साथ में बैठा हुआ था ना, तो इसकी वाइफ बोलती है, अति उच्च विचार, बहुत उच्च विचार हैं आपके, मतलब प्रेज कर रही है अपने हस्बैंड को। लेकिन इसका बेटा बोलता है कि हम इतनी सारी चीज़ें खा रहे हैं तो चाचा को भी कुछ दे आते हैं ना, यानी हंस को कुछ दे आते हैं। लेकिन मिलर बोलता है, चुप कर, ऐसी चीज़ें देकर हम उसके नेचर को बिगाड़ नहीं सकते। वो एक अच्छा आदमी है, उसे अच्छा रहने दे, उसे बिगाड़ना क्यों चाह रहा है? उसकी वाइफ बोलती है, अति उच्च विचार, महापुरुष हो आप तो। तो मिलर क्या बोलता है अपनी वाइफ को कि ये जो मैं बातें करता हूँ ना, ये अंदर से निकलती है, दिल से, और ऐसी बातें निकालना मुंह से बहुत मुश्किल काम होता है। लोग तो एक्टिंग कर लेते हैं अच्छा बनने की, ये सब मुझसे नहीं होता बाबा। अब ऐसे ही देखते देखते स्प्रिंग का सीजन भी आ गया। मिलर गया हंस के पास में। हंस ने ये बोला, मुझे तो ऐसा लगा जैसे तुम तो मुझे भूल ही गए। लेकिन मिलर बोला, सच्ची दोस्ती वही होती है जब दोस्त को भूला ना जाए। वाह, उच्च विचार। स्प्रिंग का सीजन आने के बाद में हंस का व्यापार फिर से चलने लगा था, लेकिन इस व्यापार को चलाने के लिए हंस ने काफी सारे सैक्रिफाइस दिए थे। उसने अपना एक व्हील बैरो बेच दिया था, व्हील बैरो जिससे काफी सारे काम होते थे, क्योंकि खाने की जरूरत थी, बिना खाने के सर्दियों में जीता कैसे बेचारा। कहता है कि फूल बेच बेच के फिर से पैसे इकट्ठे करने पड़ेंगे ताकि एक नया व्हील बैरो खरीद सकूं। तो मिलर उससे कहता है कि मेरे पास एक पुराना व्हील बैरो पड़ा है, लेकिन वो टूटा हुआ है, बहुत ही बैड शेप में है, तुम अगर लेना चाहो तो ले सकते हो। तुम मेरे दोस्त हो और दोस्त को देने में क्या बुराई है, दोस्ती सबसे पहला धर्म है।
हंस को अच्छा लगता है कि उसका दोस्त उससे कितना अच्छा है, ठीक है, लेकिन मिलर उसके सामने तीन शर्तें रख देता है। कहता है कि मुझे कुछ काम करवाना है, अगर तुम मेरे लिए वो काम कर सको, क्योंकि दोस्ती तो सबसे पहला धर्म है ना। पहला तो ये कि तुम्हारे गार्डन में वो जो लकड़ी का टुकड़ा है ना, वो मुझे चाहिए, मुझे अपनी छत को रिपेयर करना है। और दूसरा, वो उसके गार्डन से बहुत सारे फूल तोड़ लेता है और अपनी बास्केट में भर लेता है फ्री में, और ये जानता है कि ये इसका सीजन का टाइम चल रहा है, बदले में इससे पता नहीं कितने काम करवा लेता है। वो इसको मार्केट ले जाता है, न जाने कितने काम करवा लेता है। अगले दिन भी वो हांस से अपनी छत ठीक करवाता है, जो टूटी हुई छत होती है ना, उसको ठीक करवाता है। किसकी लकड़ी से? हांस की लकड़ी से। हांस भी बेवकूफ़ों की तरह उसके लिए काम किया जाता है। जब भी मना करने की कोशिश करता है, मिलर कोई ना कोई दोस्ती की बात करके उसे रोक लेता है। मतलब एक टूटे फूटे व्हील बैरो के लिए उसने उससे इतने काम करवा लिए, उसका जो सीजन का टाइम था उस टाइम पर भी उससे काम करवा लिए। अब एक रात क्या होता है दोस्तों, मिलर के बच्चे की तबीयत खराब हो जाती है। तो मिलर जाता है डायरेक्ट हांस के पास में, कहता है कि प्लीज डॉक्टर को बुला के लाओ, मेरा बच्चा सीढ़ियों से गिर गया, मैं तुम्हारी रिक्वेस्ट करता हूं, मैं तुम्हारे हाथ जोड़ता हूं, मेरा बच्चा सीढ़ियों से गिर गया, जाके डॉक्टर को बुला के लाओ। हांस क्या है, पूरा दिन काम करके थक गया था। ऐसे में इसका दोस्त मिलर इसके पास में आया और इमरजेंसी थी तो काम तो करना ही था, लेकिन रात को बाहर बहुत अंधेरा था और बहुत ही रिस्की माहौल था। तो हांस क्या करता है, कहता है कि मिलर मैं जाता हूं लेकिन मुझे लालटेन की ज़रूरत है, तो क्या तुम मुझे थोड़ी देर के लिए अपना लालटेन दे सकते हो? मिलर उससे बोलता है यार लालटेन नया नया है, अगर तुझसे कहीं गिर विर गया तो तू एक काम कर, ऐसे ही चला जाना, तुझे दोस्ती का वास्ता। हांस जैसे तैसे करके बेवकूफ़ों की तरह उस रात में उस अंधेरे में इतना रिस्क लेकर डॉक्टर के पास में गया और डॉक्टर को जाकर बोला मेरे दोस्त के बच्चे की तबीयत बहुत खराब है, आप चलकर देखिए। डॉक्टर भी अपनी गाड़ी पर बैठा और चल दिया, लेकिन हांस उसके पीछे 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 चलने लगा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली रास्ते में एक बहुत गहरा गड्ढा पड़ता था, उसको पता नहीं था कि ये गड्ढा है। उसका पैर उसमें पड़ गया और वो गिर गया गड्ढे में और वहीं पर डूबकर वो मर गया। पानी था गड्ढे के अंदर। अगले दिन बकरी चराने वालों को हांस की बॉडी मिली, इसे वो लोग उसके गांव में ले गए और कोई परिवार वाला तो था नहीं हांस का, तो गांव वालों ने मिलकर उसका फ्यूनरल किया, उसका अंतिम संस्कार किया। और ये बात जब मिलर तक पहुंची तो भाई उसकी रो रो कर हालत खराब। हांस मर गया, उसका दोस्त हांस मर गया। अब वो अपना ब्रोकन व्हील बैरो किसे देगा? एक अच्छे आदमी को हमेशा इस समाज में कीमत चुकानी ही पड़ती है। और यहीं पर यह कहानी खत्म होती है। तब वो तीन दोस्त जो आपस में बातें कर रहे थे, रैट ये कहानी सुनने के बाद एक ही चीज पूछता है, इस कहानी का मॉरल क्या हुआ, मतलब क्या सीख मिलती है इस कहानी से? तो इस कहानी से ये सीख मिलती है दोस्तों कि दोस्ती का मतलब सिर्फ और सिर्फ फायदा लेना नहीं होता, बल्कि ऐसी फीलिंग की जरूरत है कि हमारा दोस्त भले ही हमारे लिए कुछ भी ना करे, तब भी हम उसके लिए समर्पित हैं। Importance of reciprocity in friendship. आज की इस वीडियो में बस इतना ही।